नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चीन से लोहा लेने के लिए पीएम मोदी ने इमरजेंसी में मंगवाई हैमर। चीन के साथ चल रहे सीमा विवाद के बीच भारत ने फ्रांस से हैमर मिसाइल मंगवाई है। नरेंद्र मोदी सरकार ने इमरजेंसी पावर का इस्तेमाल कर फ्रांस से ये मिसाइलें मंगवाई है। आपको बता दें कि इन मिसाइलों की पहली खेप 29 जुलाई को भारत पहुँच जाएँगी। पिछले दिनों पूर्वी लद्दाख से गलवान घाटी में हुए हिंसक झड़प के बाद से भारत और चीन के बीच तनाव चरम पर है। आपको बता दें कि इन मिसाइलों का इस्तेमाल राफेल विमानों में लगाया जाएगा। बताया जा रहा है कि दुनिया के सबसे शानदार लड़ाकू विमानों में से एक राफेल की मारक क्षमता और हैमर मिसाइलों के साथ और भी घातक हो जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में तीन दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर बताया गया है कि सभी जिलों में तीन दिनों तक मध्य से हल्के दर्ज की बारिश होगी। ऐसे में धान की खेती करने वाले किसानों के लिए एडवाइजरी जारी करते हुए कहा गया है कि वे अगले तीन दिनों में अपनी धान रोपी का काम खत्म कर लें। सरकारी स्कूल कब खोले जाएँ, अभिभावक बताएँगे। राज्य के सरकारी स्कूल अभिभावकों के सुझाव के बाद खोले जाएँगे। इसके लिए सरकारी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके अभिभावकों से सुझाव लिए जाएँगे। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावकों से स्कूल स्तर पर ही सुझाव लिया जा सकेगा। इनमें एक फॉर्मेट बनाकर अभिभावकों से उनके बारे में पूछा जाएगा। अभिभावकों को स्कूल बुलाकर या फिर डिजिटल कंटेंट पहुँचाने के माध्यम के व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से संपर्क की जा सकती है। झारखंड में आज चार सौ अठहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ अंठानवे, पूर्वी सिंहभूम नब्बे, कोडरमा बत्तीस, रामगढ़ छब्बीस, पश्चिमी सिंहभूम बाईस, palamu बाईस, धनबाद अठारह, हजारीबाग बारह, सरायकेला दस, लोहरदगा दस, बोकारो नौ, गिरिडीह छः, चतरा छः, गुमला चार, पाकुड़ चार, जामताड़ा चार, गोड्डा दो, साहिबगंज दो, देवघर से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या सात हज़ार दो सौ उनचालीस है, जबकि तीन हज़ार दो सौ चौवन लोग स्वस्थ हुए और उनहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बारह लाख अठासी हज़ार एक सौ तीस है, जबकि आठ लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ तिरानवे लोग स्वस्थ हुए और तीस हज़ार छः सौ पैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अड़तालीस हज़ार चार सौ छियालीस मिले हैं, जबकि तैंतीस हज़ार तीन सौ छब्बीस लोग स्वस्थ हुए। झारखंड पुलिस एसोसिएशन ने 50 लाख के बीमा की मांग की। राज्य में संक्रमित पुलिसकर्मियों की संख्या अढ़ाई सौ से अधिक हो गई है। ऐसे में झारखंड पुलिस एसोसिएशन ने वॉरियर्स के तौर पर काम कर रहे पुलिसकर्मियों के लिए 50 लाख के बीमा की मांग की है। आपको बता दें कि एसोसिएशन के अध्यक्ष योगेंद्र सिंह, महामंत्री अक्षय राम, उपाध्यक्ष पांडे समेत अन्य पदाधिकारियों ने डीजीपी एमवी राव से मुलाकात की।
सत्रह हज़ार स्कूलों में बनेगा किचन गार्डन। राज्य के सत्रह हज़ार स्कूलों में किचन गार्डन बनेगा। झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण द्वारा इस आशय का प्रस्ताव केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय को भेजा गया था। केंद्र सरकार ने प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। आपको बता दें कि इस किचन गार्डन के लिए चयनित विद्यालय को पाँच पाँच हज़ार रुपये दिए जाएँगे। किचन गार्डन में उपजने वाली सब्ज़ियाँ का प्रयोग स्कूल के मध्याह्न भोजन में किया जाएगा। प्रवासी के लिए छह जिलों में बनेंगे प्रवासी कामगार केंद्र। झारखंड के प्रवासी मजदूरों की दूसरे राज्यों में नियुक्ति के लिए सरकार विज्ञापन जारी करेगी। इसके लिए सरकारी एजेंसियों से संपर्क कर ज़रूरी कौशल वाले कामगार चुनेंगे। श्रम विभाग ने इस आशय का प्रस्ताव तैयार कर श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता को सौंप दिया है। आपको बता दें कि इस प्रस्ताव के तहत छह जिलों में खूंटी, गुमला, चतरा, palamu, दुमका और लातेहार में प्रवासी कामगार सुविधा केंद्र स्थापित करने की योजना है। 27 जुलाई तक झारखंड विधानसभा पूर्णतः सील। झारखंड में संक्रमण के बढ़ते खतरे और मंत्री, विधायकों एवं जनप्रतिनिधियों के इस जानलेवा संक्रमण की चपेट में आने की वजह से झारखंड विधानसभा को 27 जुलाई तक के लिए बंद कर दिया गया है। विधानसभा सचिवालय ने राज्य की सबसे बड़ी पंचायत को बंद करने का फैसला किया ताकि जनप्रतिनिधियों और मंत्रियों में संक्रमण न फैले। आपको बता दें कि झारखंड विधानसभा की समितियों की सभी बैठकें भी तत्काल प्रभाव से 31 जुलाई तक के लिए स्थगित रहेंगी। नेतरहाट की नाशपाती से सरकार को लाखों की आमदनी। लातेहार जिला के नेतरहाट स्थित नाशपाती बागान से झारखंड सरकार को प्रतिवर्ष लाखों रुपए की आमदनी होती है। इस वर्ष भी इस बागान की नीलामी चौवालीस दशमलव दो ज़ीरो लाख रुपए में हुई है। आपको बता दें कि छोटा नागपुर की रानी कही जाने वाली पहाड़ी नगरी नेतरहाट की जलवायु नाशपाती के फलों के लिए काफ़ी उपयुक्त मानी गई है। आपदा प्रबंधन की टीम की रिपोर्ट, रांची में नहीं चलेंगी ऑटो, नहीं खुलेंगे दुकान। सोशल मीडिया में वायरल हो रही एक खबर सच्ची है तो जल्द ही रांची में ऑटो का चालन बंद हो जाएगा। दुकानें एक दिन के अंतराल पर खुलेंगी। लॉकडाउन के नियमों को और सख्ती से लागू किया जाएगा। आपको बता दें कि एक वायरल न्यूज में कहा जा रहा है कि आपदा प्रबंधन से जुड़ी एक टीम ने इस संबंध में मुख्यमंत्री hemant Soren को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। माओवादियों का हथियार लेकर भागा लातेहार के नक्सली के तलाश में गुमला एसपी। गुमला पुलिस को प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी से भागे नक्सली निर्मल मिंज की तलाश है। निर्मल मूल रूप से लातेहार जिला के महुआडांड़ का रहने वाला है, लेकिन कुछ साल पहले वह अपने ही भाजपा माओवादी संगठन को चकमा देकर हथियार लेकर भाग गया था। उसके बाद से उसका कोई पता नहीं है। आपको बता दें कि गुमला पुलिस को इसकी गुप्त सूचना प्राप्त हुई है। इस सूचना के बाद गुमला पुलिस ने निर्मल की तलाश शुरू कर दी है। खुद Gumla SP Hardeep P Janardhan motorcycle से नक्सल प्रभावित गाँव व जंगलों का भ्रमण कर फरार निर्मल को खोज रहे हैं।
राम मंदिर भूमि पूजन में भेजी जाएंगी झारखंड के मिट्टी व नदियों का जल। अयोध्या में राम जन्मभूमि पर राम मंदिर के निर्माण के लिए भूमि पूजन कार्यक्रम में झारखंड के कई महत्वपूर्ण नदियों का जल और धार्मिक स्थलों की मिट्टी भेजी जाएंगी। इसके लिए जल और मिट्टी के संग्रह का कार्य शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि विश्व हिंदू परिषद झारखंड प्रांत के मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू ने इस बाबत बताया कि मिट्टी और जल संग्रह 25 जुलाई तक रांची स्थित विहित प्रांत कार्यालय में किया जाएगा। इसके बाद उसे 26 जुलाई को अयोध्या भेजा जाएगा। कॉपी मूल्यांकन नहीं करने वाले शिक्षकों की जैक ने मांगी सूची। जैक मैट्रिक एवं इंटर के मूल्यांकन कार्य में योगदान नहीं करने वाले शिक्षकों की सूची जैक के सचिव की ओर से मांगी गई है। जहां जहां इन परीक्षाओं को लेकर मूल्यांकन केंद्र बनाया गया था, वहां के जिला शिक्षा पदाधिकारी को इस संबंध में पत्र भेजा गया है। आपको बता दें कि पत्र के साथ विहित प्रपत्र भी उपलब्ध कराया गया है, जिसमें योगदान नहीं देने का कारण भी उल्लेख करना है। यह सूची स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के पत्र के आलोक में जैक ने मांग की है। बंद होगा मुख्यमंत्री जन संवाद केंद्र, कर्मी होंगे बेरोजगार। फोन के द्वारा जन समस्याओं के समाधान के लिए पिछली सरकार में मुख्यमंत्री रघुवर दास द्वारा स्थापित मुख्यमंत्री जन संवाद केंद्र अब बंद हो जाएगा। झारखंड सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क निदेशालय ने इस आशय का आदेश जारी कर दिया है। यह सेवा एक सौ इक्यासी के नाम से राज्य में बेहद लोकप्रिय थी। शिक्षकों का लंबित वेतन निदान को लेकर मंत्री से की बंधु तिर्की ने मुलाकात। विधायक बंधु तिर्की ने गैर सरकारी सहायता प्राप्त प्रारंभिक विद्यालयों में नियुक्त एवं कार्यरत 400 शिक्षकों का लंबित वेतन निर्धारण का अनुमोदन के निदान को लेकर बुधवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मुलाकात कर अपनी बात रखी। उन्होंने कई मुद्दों पर मंत्री को अवगत कराया एवं निदान करने का आग्रह किया। चीन सीमा सड़क बनाने गए मजदूरों को खाने की दिक्कत। चीन सीमा पर सड़क बनाने सीमा सड़क संगठन की ओर से लद्दाख भेजे गए कई मजदूर वहां की व्यवस्था से असंतुष्ट और परेशान हैं। कई मजदूरों ने अपने परिवार के लोगों को लद्दाख से यह सूचना भेजी है कि उन्हें खाने पीने की दिक्कत हो गई है, न उन्हें वहां काम मिला है और न ही वेतन। पास में जो पैसे थे वो खर्च हो चुके हैं, अब घर लौटना चाहते हैं पर लौटने के लिए पैसा नहीं है। उत्पाद सेवा के उन्नीस पदाधिकारियों का तबादला। झारखंड सरकार ने उत्पाद सेवाओं में बड़ा फेरबदल किया है। गुरुवार को झारखंड उत्पाद सेवा के उन्नीस पदाधिकारियों का तबादला किया गया है, जिसमें धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, जमशेदपुर सहित कई जिलों के सहायक उत्पाद आयुक्त बदले गए हैं।
झारखंड की बेटियाँ राज्य का गौरव, hemant Soren. झारखंड की बेटियाँ गौरव हैं, उनका गुमान है कि बेटियों ने संक्रमण के दौरान में जबरदस्त साहस और धैर्य दिखाया है। अब यह राज्य सरकार की जिम्मेदारी है कि उनके सपनों को साकार करने के लिए उन्हें जरूरी सुविधा एवं मार्गदर्शन दिया जाए। अपना प्रशिक्षण मेरी नज़र के सामने हो रहा है, आपको हर वो संसाधन उपलब्ध कराया जाए ताकि आप वर्ल्ड कप के दौरान देश का प्रतिनिधित्व कर झारखंड का मान बढ़ा सके। ये बातें मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को मोराबादी में अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप 2021 के लिए चयनित राज्य की महिला फुटबॉल खिलाड़ियों से मिलने के बाद कही। खूंटी में चलंत लोक अदालत का उद्घाटन। झारखंड विधिक सेवा प्राधिकार के निर्देश पर खूंटी के प्रभारी प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह डासला के अध्यक्ष राजेश कुमार के मार्गदर्शन में गुरुवार को चलंत लोक अदालत सह विधिक जागरूकता का उद्घाटन किया गया। खूंटी के प्रभारी पीडीजे राजेश कुमार ने चलंत लोक अदालत सह विधिक जागरूकता वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। आपको बता दें कि चलंत लोक अदालत वाहन 23 से 31 जुलाई तक जिला के सभी छह प्रखंडों में एकांतवास केंद्र का दौरा करेगा। देवघर में तंबाकू उत्पादों एवं सेवन पर पूर्ण प्रतिबंध। सार्वजनिक जगहों पर सभी तरह के तंबाकू उत्पादों तथा सिगरेट, बीड़ी, पान मसाला, हुक्का, खैनी, जर्दा, गुटखा और इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट के उपयोग पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। उपरोक्त आशय की जानकारी डीसी कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने दी है। आपको बता दें कि वर्तमान में पान मसाला, खैनी, जर्दा और गुटखा खाकर यत्र तत्र थूकने से वायरस फैलने का खतरा बढ़ता है। ऐसे में सार्वजनिक जगह पर तंबाकू पदार्थों के सेवन पर पच्चीस सात इक्कीस तक प्रतिबंध लगाया गया है। बगैर मास्क पर जुर्माना और कड़ी सजा का प्रावधान पूरी तरह अव्यवहारिक, बाबूलाल मरांडी। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी विधायक दल के नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य सरकार ने वैश्विक महामारी के संक्रमण पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से कैबिनेट की बैठक में झारखंड संक्रमण रोग अध्यादेश के कुछ बिंदुओं पर जो निर्णय लिया है वह न्यायोचित प्रतीक नहीं होता है। श्री मरांडी ने पत्र लिखकर कहा कि बगैर मास्क पहने बाहर निकलने और सोशल डिस्टेंसिंग के उल्लंघन पर भारी जुर्माना और कड़ी सजा का प्रावधान पूरी तरह अव्यवहारिक है। निजी कोचिंग संस्थानों को विशेष पैकेज दे सरकार, आजसू। आजसू के प्रदेश उपाध्यक्ष लाल मनीष नाथ शाहदेव ने राज्य सरकार से प्रदेश में उच्च शिक्षा की रीढ़ के रूप में स्थापित निजी कोचिंग संस्थानों को बंद होने से बचाने एवं कोचिंग संस्थानों के तमाम अध्यापकों और कर्मचारियों को जीविका उपार्जन पर मंडरा रहे संकट से राहत देने के लिए विशेष राहत पैकेज की घोषणा करने की मांग की है।
मैट्रिक इंटर परीक्षा के स्क्रूटनी तिथि घोषित, असंतुष्ट विद्यार्थी करे आवेदन। जैक ने मैट्रिक व इंटर परीक्षा के स्क्रूटनी तिथि घोषित कर दी है। जो परीक्षार्थी अपने प्राप्तांक से असंतुष्ट हैं वे स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि मैट्रिक के परीक्षार्थी 29 जुलाई से 28 अगस्त तक आवेदन जमा कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म जैक की वेबसाइट पर उपलब्ध है। इसके लिए आपको मैट्रिक में एक विषय के लिए तीन सौ रुपये शुल्क जमा करना होगा, जबकि अधिकतम तीन विषय के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं इंटर के लिए 31 अगस्त तक जमा होगा। इसमें परीक्षार्थी एक से 31 अगस्त तक स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं, जो कि विषय के लिए पाँच सौ रुपये शुल्क जमा करना होगा। जेबीवीएनएल में 1145 पदों पर फर्जी भर्ती। जेबीवीएनएल में बहाली के लिए फर्जी विज्ञापन निकालकर राज्य के युवाओं को ठगने का नया मामला सामने आया है। आपको बता दें कि जेबीवीएनएल के नाम पर अलग अलग पदों के लिए निकाली फर्जी बहाली में ठगों ने परीक्षा शुल्क चार सौ बीस रुपये रखा था, जो दिन भर सोशल मीडिया में यह विज्ञापन चलने के बाद जेबीवीएनएल के एमडी ने ट्वीट कर इसे फर्जी करार दिया है। भूटान से आए मजदूरों ने एकांतवास केंद्र में किया हंगामा। 6 जुलाई से शहर के महिला पॉलिटेक्निक एकांतवास केंद्र में रहने वाले भूटान से आए सतासी मजदूरों ने गुरुवार को तीसरे दिन भी रिपोर्ट नहीं आने पर जमकर हंगामा किया। सेंटर का मुख्य द्वार खोलकर परिसर में डेरा डाल दिया। बारिश के बाद भी एक भी मजदूर कक्ष में नहीं गए। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप हमें कमेंट कर अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.